शूट शाठी में दायान के पास ? शूट इस पताहे ने गा है अरा टिलर भाय शूट है रो टिलर पाय आ जहाँ में ? आई इशूट आ थीस बादागी ? आठ स्व्क कहाई ने की सौप भिया ? इसे ट्रैक्टर का जो टीजली खपत आती है बहुत खमाती और ज्यासे ट्रैक्टर चल रहाए है इसे खपत भी जाद आती है नमस्कार भाईयों यह टीलर लाए है किसान भाई कल्टिवेटर दस्टैन का और यह जाम है इसमें स्प्रिंग नहीं है बिना स्प्रिंगों का है यह पहले जो था वो स्प्रिंगों का था ग्यारा टैन का और यह ट्रैक्टर भी लिया है महेंद्रा 580 पावर पलस पावर पलस और हाई टैकी स्मार्ट हैड्रोलिक यह कंडिशन देख सकते सब्सक्राइब यह दो हजार अठारा मोडल है कि सरफवंच मोडल है महेंद्रा वालोगा और जो टायर है इसमें वो 1498 इसके हैं और साथ के ही टायर है इसमें जो साथ में आए थी यह कल्टिवेटर देख सकते हो आप कितने अभी खुर्पे हैं इसके आप अब जोताई भी देख सकते हो आप अभी एक बार ही बहाएं आप अब बात कराते हैं आपको कितने का लिया भाई हो 27,000 गा चूट शाठ की विश्मिद्धा है उनके पास चूट इस पता है निया गारा टिलर भाए चूट अच्छा इस परिंग वाले बहां अच्छा जाम पनी चूट आत्तिस बहां कहाईने की सो पिया दुकान डंडेडी आप चलो कैसा लगा है तो दितन नया यह बिलकुल बढ़े और ट्राइए पहले फाले ट्राइ ले रहे पहले तू बसर चलाएँ ना मैं कि इस पिंग वाले उसता बढ़े लग रहा है उसते बढ़ा चल रहा है चलो चलाओ यह पहले के हाई में है ट्रैक्टर यह गिल्ली मिट्टी है यह एक्सक्टर यह एक्सक्टर वह एक्सक्टर तीन, साड़े तीन इंच किया सपास ये लग रहा है पाड़ पाड़ में यानि पहली जुताई में ये देख सकते वाड़ ये दूसरी बार में बढ़िया लग रहा है और जो टीलर की जो किमत बताई है भाई ने वो 27,000 है और इन्होंने कहा है कि ये इस पर छूट नहीं आती सरकार की तरफ से तूट जो आती है वो जो स्प्रिंग का टिलर होता है उस पर आती है आप जुताई देख लो ये पहले हाई में चल रहा है तोप की लोग मच करवाते हैं अभी अब ये चो ठेगी लोम है चलाकर देखते हैं ये चो ठेगी लोम है और और आर्पियम जो है इसके वो पंद्रासो आर्पियम के आसपास हैं मीटर में जो यहां से नजर आ रहा है पंद्रासो आर्पियम है इसके ट्रेक्टर लिए ग्रावर सहाब को चलाने की जो आदत है वो लीवर पर हाथ रखकर चलाते हैं इसका कंट्रोल का जो लिए उसको सैटिंग करके सैट करके नहीं चलाते हैं मेच लादा सैट भी किया था पर आदत है बिना आख हाथ रखकर नहीं चलाते हैं पोजिशन लीवर को हाथ में रखते हैं जब भी थोड़ा लगता नजर आता है कल्टीवेटर तब ही उपर की और उठा देते हैं उससे जुताई थीक नहीं होती एक समान जुताई नहीं होती उससे हमेशा कल्टीवेटर जो चलाएं वो कंट्रोल लिवर से गहराई सैट करके ही चलाएं कुछ जो मिफ्ती है यह भी गिल्ली है टेक्टर में थाकत बहुत है बिल्कुल भी डब भी नहीं मानता कि इंजयन को जैस के पता ही नहीं ऐसे चल रहाएं अब यह देख लो कितना कबड़ा है यह देखो कितना कबड़ा है इसमें यह चल रहा है यह देख सकते हैं बिल्कुल गिल्ली है यह देखो बिल्कुल गिल्ली मिट्टी है और देखते हैं कबड़ अठकता आए गया यह देखे लो मिट्टी कैसे मैक मैक के मार रहा है यह कल्टिवेटर शोड़े और अठकते हैं लंबे उर्पे हैं इसके बहुत पर रहा है अगया कर दो हुआ है मैं गहराई पर बात कर दहा था कर अगर कर दो कर दो कर दो कर दो तो एक समान जुताई होगी, रेद में कहीं ज्यादा गहराई नहीं होगी, एक समान होगी, तो कभी भी जुताई करें, तो कंट्रोल लीवर से सैटिंग करके गहराई की, तभी कल्टिवेटर चलाएं, उससे ट्रैक्टर का जो डिजल खपत आती हो, बहुत कमाती है, और ज्याते ट्रैक्टर चल रहाई हो, कहीं पर यह रूप जाता है, इससे खपत भी ज्यादा आती है, तो कि ट्रैक्टर को जब ज्यादा लोड पड़ेगा, तो डिजल भी ज्यादा ही लेगा, और उत्राखंड में कोई बाई लेना चाहता हो, तो इसका नंबर 20 पर कल्टिविटर बदिया है, आप तो दिखा देंगे वीडियो में, ये उत्राखंड अरिद्वार में है, आप ये नंबर दे सकते हो, आप नंबर दे सकते हो, कल्टिविटर पीछे जो ड़ला हुआ है, अच्छा चल रहा है कल्टिविटर, हमारे इसाब से दो, ये बाहन दे सकते हैं, इल्ला बाहन है, टैन बहुत है, हैवी हेस्टी कटिंग के टैन है, ये, ये कटिंग की भी टैन है, मोटी स्चीट में से, इसमें कोई सेफ्टी बोल्ट नहीं दिया गया, टिलर में, बस यही एक कमी नजर आई, मोझे, इसमें सेफ्टी बोल्ट नहीं है, अगर कहीं चेड में, पूरपा इसक्या अड़ जाए, तो, इतनी आसानी से तो बैसे टूटे गा नि, टैन बोत हैवी है, कटिंग की है, सीट में से, पर अगर सेफ्टी बोल्ट हो तो वो बोल्ट तूट जाता है, कल्टिवेटर तो कोई नुक्तान नहीं होंता, यह देख लो, और नंबर में बोल्ट भी देता हूँ, 997212, यह नंबर है, अगरो, और कल्टिवेटर मालिक ने इसका थोड़ा एर्टसी बदादा, क्या बदादा, धंडेरी, वीडियूम की छे, यही इस कल्टिवेटर को लेकर आए है, यह नंबर देख सकते हैं, यह दो नंबर हैं यह वीडियो अच्छे लगई हो, तो चैनल को सस्क्राइब को, करें दिन भाईयों नहीं क्या हो, और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार भाईयों,